देश के सबसे अच्छे अस्पताल का नाम मेदांता नहीं, एम्स है, जो सरकारी है। सबसे अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज का नाम आईआईटी है, जो सरकारी है। सबसे अच्छे मैनेजमेंट कॉलेज का नाम आईआईएम है, जो सरकारी है। देश के सबसे अच्छे विद्यालय केंद्रीय विद्यालय है, जो सरकारी है। देश के एक करोड़ लोग अभी या किसी भी वक्त अपने गंतव्य तक पहुँचने के लिए सरकारी रेल में बैठते हैं। नासा को टक्कर देने वाला इसरो अंबानी का नहीं, सरकार के लोग चलाते हैं। सरकारी संस्थाएँ फालतू में बदनाम हैं। अगर इन सारी चीजों को प्राइवेट हाथों में सौंप दिया जाए तो ये सिर्फ लूट खसोट का अड्डा बन जाएँगी। निजीकरण एक व्यवस्था नहीं बल्कि नव सियासतीकरण है। निजीकरण से बेरोजगारी बढ़ेगी। जो सरकारी संस्थान एक लाख लोगों को रोजगार दे रहा है, वो निजी हाथों में जाते ही पंद्रह से बीस हजार या उससे कम काम कराएँगे, मतलब 80 परसेंट लोग बेरोजगार होंगे। अगर हर काम में लाभ की ही सियासत होगी तो आम जनता का क्या होगा? कुछ दिन बवाले रियासतीकरण वाले लोग कहेंगे कि देश के सरकारी स्कूलों, कॉलेजों, अस्पतालों से कोई लाभ नहीं है, अतः इनको भी निजी हाथों में दे दिया जाए तो जनता क्या क्या होगा? अगर देश की आम जनता प्राइवेट स्कूलों और अस्पतालों के लूट तंत्र से संतुष्ट है तो रेलवे, बैंकों और अन्य सरकारी संस्थाओं को भी निजी हाथों में जाने का स्वागत करें। हमने बेहतर व्यवस्था बनाने के लिए सरकार बनाई है, न कि सरकारी संपत्ति मुनाफाखोरों को बेचने के लिए। अगर प्रबंधन सही नहीं तो सरकार सही करे, भागने से तो काम नहीं चलेगा। निजीकरण एक साजिश है कि पहले सरकारी संस्थानों को ठीक से काम न करने दो, फिर बदनाम करो, जिससे निजी करने पर कोई बोले नहीं, फिर धीरे धीरे से अपने आकाओं को बेच दे, जिन्होंने चुनाव के भारी भरकम खर्च की फंडिंग की है। याद रखिए, पार्टी फंड में गरीब मजदूर किसान पैसा नहीं देता, पूंजीपति देता है, और पूंजीपति दान नहीं देता, निवेश करता है। चुनाव बाद में मुनाफे की फसल काटता है। आइए विरोध करें निजीकरण का, सरकार को एहसास कराए कि अपनी जिम्मेदारियों से भागे नहीं, सरकारी संपत्तियों को बेचे नहीं। अगर कहीं घाटा है तो प्रबंधन ठीक से करे, न कि उन्हें बेच दे। वीडियो में व्यक्त विचार आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताएँ। आप देख रहे हैं एस डी ट्वेंटी फोर।